नमस्कार दोस्तों, aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं बेहद खूबसूरत डिज़ाइन लाई हूँ। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आप अपने स्वेटर के अकॉर्डिंग कितने भी फंदे ले सकते हैं। बॉर्डर बनाने के बाद हम दूसरे कलर के ऊन से सभी फंदों को सीधा बुन लेंगे। अब अगर आपको अपने प्रोजेक्ट में फंदे बढ़ाने हो तो आप इस लाइन में फंदे बढ़ा लीजिएगा। इस डिज़ाइन को आप किसी भी लेडीज़ प्रोजेक्ट में, बच्चों के प्रोजेक्ट में, गर्ल्स कार्डिगन में, बेबी कार्डिगन में, टॉप में, स्कर्ट में, किसी भी प्रोजेक्ट में डालेंगे ये बेहद खूबसूरत लगेगा। किसी भी बच्चों के प्रोजेक्ट में, लेडीज़ प्रोजेक्ट में और गर्ल्स प्रोजेक्ट में। तो हमने सभी फंदों को सीधा बुन लिया। रॉन्ग साइड से हम सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे। तो हम दूसरे कलर के ऊन से दो लाइन बुन लेंगे। अब हम फिर सामने की तरफ आ, आ गए हैं। फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आप मोटे सिलाई का इस्तेमाल करिएगा तो डिज़ाइन में उभार आएगा और बेहद खूबसूरत लगेगा। अब ध्यान से देखिएगा, पहले फंदे को हम स्लिप कर लेंगे, अगले दो फंदों के हम बीच में सिलाई डालेंगे और एक लूप निकालेंगे। अब यहाँ पे उंगली लगाइएगा, यानी लूप को हम ऐसे पकड़ लेंगे, फिर अगले फंदे को हम सीधा बुनेंगे। ऐसा करने से ये हमारा खींचेगा नहीं, वरना ये टाइट हो जाएगा और फिर बुनने में हमें तकलीफ होगी। अब फिर हम नेक्स्ट फंदे के बाद हम सिलाई डालेंगे। देखिए, ये नेक्स्ट फंदे के बाद दो फंदों के बीच में हम ऐसे सिलाई डालेंगे, एक लूप निकालेंगे। यहाँ पे उंगली रखिएगा लूप पे और फिर इस फंदे को ऐसे सामने की तरफ से सीधा बुन दीजिए। फिर नेक्स्ट फंदे के हम बाद दो फंदों के बीच में ऐसे सिलाई डालेंगे, एक लूप निकालेंगे, ऐसे लूप पे उंगली रखेंगे, फिर इस फंदे को हम सीधा बुनेंगे। इस तरह करने से हमारा धागा खींचेगा नहीं। एक ही फंदे का डिज़ाइन है और इसी को हमें पूरी सिलाई में दोहराना है। हर फंदे के बाद हम ऐसे सिलाई डालेंगे, दो फंदे के बीच में एक लूप निकालेंगे, लूप को ऐसे थोड़ा सा दबा के और तब हम इस अगले फंदे में ऐसे सिलाई डालेंगे और इसे हम सीधा बुन लेंगे। हाथ हम ढीला ही रखेंगे।
इस तरह करके हम सभी फंदों को बुन लेंगे। अब देखिए, एक फंदे से हमारा दो फंदा बनता जा रहा है। एक बार हम फंदे के बाद सिलाई डाल के एक लूप ले रहे हैं और फिर हम फंदे को सीधा बुन रहे हैं। तो इस तरह हमारा जितने फंदे हैं उसका दूना बन जा रहा है। और लास्ट फंदा एज स्टिच है तो इसे हम सीधा बुन लेंगे। तो ये हमने तीसरा लाइन कंप्लीट कर लिया। अब हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड में और पहले फंदे को हम स्लिप कर लेंगे। अब ऊन को हम दूसरी तरफ कर लेंगे। अब देखिए, ये दो दो फंदे हमारे ऐसे ग्रुप में बनते चले गए हैं। तो इन दोनों फंदों को हम एक साथ लेंगे। हमने एक से दो किया था, अब की हम दो से एक करेंगे। दो फंदों को एक साथ लेंगे, ऐसे सामने की तरफ से हम डालेंगे। हम ऐसे बैक साइड से, बैक लूप से हम सीधा नहीं बुनेंगे, बल्कि ऐसे फ्रंट लूप से हम सीधा बुनेंगे। सीधा बुना, फिर दो फंदों को एक साथ लिया, सीधा बुना। ऐसे फ्रंट लूप से दो फंदों को एक साथ लिया और सीधा बुना। अब यदि हमने टाइट बुना होता तो बुनने में बहुत ही तकलीफ होती है। देखिए, दो दो फंदों को हम एक साथ लेते जाएंगे और सीधा बुनते जाएंगे। जितने फंदे हमारे बढ़े हुए थे इस लाइन में वापस हमारे उतने ही फंदे हो जाएंगे। दो दो फंदों को एक साथ लेंगे, सीधा बुनते जाएंगे। उन अपनी तरफ लास्ट फंदा एज स्टिच है तो इसे हम उल्टा बुन लेंगे। अब हम अब हम अपने पहले कलर के ऊन से सभी फंदों को सीधा बुनेंगे। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आप मोटी सिलाई का इस्तेमाल करिएगा तो डिज़ाइन में उभार आएगा और बेहद खूबसूरत दिखाई देगा। तो हमने सभी फंदों को सीधा बुन लिया। रॉन्ग साइड से हम सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे।
थर्ड लाइन हमारा मेन लाइन है और इसी में हम डिज़ाइन बनाएँगे। तो पहले फंदे को ऐसे स्लिप कर लेंगे। अब दो फंदों के बीच में सिलाई डालेंगे, एक लूप लेंगे, लूप को ऐसे दबा लीजिएगा और तब फिर अगला फंदा हम सीधा बुनेंगे। तो इससे हमारा ये ढीला बनेगा और बुनने में आसानी आएगी और डिज़ाइन क्लीन बनेगा। लूप लिया, लूप को ऐसे पकड़ा, अगला फंदा हम फ्रंट साइड से सीधा बुन लेंगे। लूप लिया, लूप को ऐसे दबा लिया, फिर अगला फंदा सीधा। दो फंदों के बीच में सिलाई डालेंगे, एक लूप निकालेंगे, लूप को ऐसे पकड़ेंगे, अगले फंदे को सीधा बुन लेंगे। डिज़ाइन बेहद आसान है और बनने के बाद बेहद खूबसूरत। एक फंदे से दो फंदे बनते चले जा रहे हैं, एक ये लूप और अगला फंदा सीधा। लूप लिया, अगले फंदे को सीधा बुन लिया, लूप लिया, दबाया, अगले फंदे को सीधा। लास्ट फंदा एज स्टिच है, इसे हम सीधा बुन लेंगे। अब देखिए रॉन्ग साइड से हम पहले फंदे को स्लिप करेंगे, उनको दूसरी ओर करेंगे और देखिए दो फंदा हमने बनाया था, तो अब इन्हें हम ऐसे फ्रंट लूप से दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। ऐसे दो दो फंदों को एक साथ लेंगे और सीधा बुनते चले जाएँगे। जितने फंदे बढ़े थे वापस उतने फंदे हमारे हो जाएँगे। तो डिज़ाइन बेहद आसान है और बनने के बाद देखिएगा कितना खूबसूरत दिखाई देगा। बनाना भी आसान है। आप इसे किसी भी प्रोजेक्ट में, किसी भी लेडीज़ प्रोजेक्ट में, बच्चों के प्रोजेक्ट में, गर्ल्स प्रोजेक्ट में आप इसे डालिए, ये बेहद अच्छा लगेगा। लास्ट फंदा एज स्टिच, इसे हम उल्टा बुन लेंगे। देखिए ये खूबसूरत सा डिज़ाइन बनता चला जाएगा। देखिए इसमें मैंने अपने बचे हुए ऊन का इस्तेमाल करते हुए बनाया है। देखिए तीन कलर का मैंने इस्तेमाल किया है। आप इसमें कितने भी कलर लगा सकते हैं, जितने आपके बचे हुए कलर हैं एक को मेन रखिए और बाकी को ऐसे अल्टरनेट लगाते जाइए, डिज़ाइन बेहद खूबसूरत बनेगा। चार लाइन का ये डिज़ाइन है। हर चौथे लाइन में हम ऊन के कलर को चेंज कर देंगे। देखिए सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और बैक साइड से ऐसा। डिज़ाइन बहुत ही आसान है और बेहद खूबसूरत। तो फ्रेंड्स डिज़ाइन आपके सामने है, आशा है आपको पसंद आया होगा। तो यदि आपको मेरा ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe. Thanks for watching.